Hello friends, welcome to GK study. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Chamba District की इंपॉर्टेंट लेक्स के बारे में। इंपॉर्टेंट तो क्या, सभी लेक्स को डिस्कस करेंगे, बट यहाँ पर कुछ चेंजेस हैं। आज हम आपको बताएंगे कि किस ट्रिक से जो है वो आप Chamba District की लेक्स को वन टिप पे जो है वो याद रख सकते हो। ठीक है, कैसे? देखिए, लेक्स से जो क्वेश्चन आते हैं वो आपके दो तरीके से आते हैं। सबसे जो मेनली क्वेश्चन है वो यही आते हैं कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट में कौन सी लेक पड़ती है, या फिर बड़े बड़े एग्जाम्स में आपको मिलाने के लिए दे दिए जाते हैं कि इन लेक्स को बताइए कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट में ये लेक आती है। ठीक है, या फिर एक क्वेश्चन इस तरीके से बन जाता है कि भाई इनमें से कौन सी लेक जो है वो Chamba District में नहीं पड़ती है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको यह पता होना जरूरी है कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट में कौन सी लेक्स आती है। बाकी जो डिस्क्रिप्टिव होता है यानी कि उसकी डिटेल होती है लेक्स की, वो फर्दर आ गई। ठीक है, तो इसी चीज को बहुत सारे कैंडिडेट के साथ ये प्रॉब्लम होती है कि वो एग्जाम टाइम में कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई ये लेक कहां पर पड़ती है, थोड़ा रिकॉल करने में जो है वो प्रॉब्लम आती है। बट इस वीडियो को देखने के बाद मैं आपको हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूं कि आप कभी नहीं भूल पाओगे कि Chamba District में कौन कौन सी लेक आती है। एक स्टोरी के थ्रू मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको याद रखना है। तो बस वीडियो आपको शुरू से लेकर लास्ट तक देखनी है ताकि आप उस चीज का बेनिफिट उठा सके। बाकी कमेंट करके बताइएगा अगर आपको पसंद आई ट्रिक तो हम और डिस्ट्रिक्ट पे भी आपके लिए जो है वो वीडियो लेकर आएंगे। आगे बढ़ने से पहले एचपीजे का हमने जो है वो स्पेशल डिस्काउंट आज के लिए रखा है, जिसमें आपको पांच सौ रुपए में मात्र जो है वो सभी पीडीएफ जो है वो मिल रही है, जिससे आप अपने जो आपका जेओए का एग्जाम है नवंबर में उसकी रिवीजन जो है वो अच्छे से कर पाओगे। तो GK STUDY आपको डाउनलोड कर लीजिए, कूपन कोड यूज कीजिएगा जेओआईटी 2022, जिससे आपको अच्छा खासा डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। तो ये सिर्फ आज के लिए है। बाकी सब इंस्पेक्टर का कोर्स अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो डिटेल आपकी स्क्रीन पर है, आप वहां पर GK STUDY ऐप पर उसको भी जाकर जो है वो ज्वाइन कर सकते हो। तो अब जो मैं आपको स्टोरी बताने वाला हूं उसको अच्छे से सुनिएगा, समझिएगा, ठीक है, और उसके बाद इजीली जो है वो आपको Chamba District की लेक्स जो है वो याद हो जाएगी। देखिए क्या था कि एक बार दो दोस्त थे, एक का नाम लामा था और दूसरे का नाम चंद्र था। यानी कि जो लामा और चंद्र थे वो दोनों बड़े ही जिगरी यार थे, यानी कि इन्होंने कहीं जाना है तो साथ में जाते थे, कोई काम करना हो तो साथ में जाते थे। तो एक बार क्या हुआ कि इनके गांव के पास जो है वो बैसाखी का मेला लगा, तो ये दोनों जो है वो बैसाखी का मेला देखने गए। और मेला देखने के बाद जब इन्होंने फुल एंजॉय कर लिया, सब कुछ कर लिया, तो ये वहां से वापस आ रहे थे। तो इनको रास्ते में जंगल में जो है वो एक पेड़ दिखाई दिया। अब पेड़ के नीचे इनको कुछ चमकती हुई चीज दिख रही थी। जब ये पास गए तो इनको पता लगा कि वहां पर जो है वो एक मणि रखी हुई थी। अब आपने बहुत सारी फिल्मों में देखा होगा या किसी के मुंह से भी सुना होगा कि जहां पर मणि होती है वहां पर एक सांप जो है वो जरूर मिलता है, या फिर ऐसा बोला जाता है कि जो मणि होती है वो जनरली सांपों के पास होती है। तो ये जो मणि थी इसके पास भी जो है वो इसकी रक्षा या सुरक्षा बोल लीजिए एक सांप कर रहा था, जिसका नाम जो है वो मेहल था। ठीक है, सांप का नाम हमने यहां पर क्या रखा है, हमने सांप का नाम रखा है यहां पर मेहल। तो अभी तक क्या स्टोरी है कि दो दोस्त थे, बड़े बड़े ही जिगरी यार थे, जिनका नाम लामा था एक का और दूसरा का नाम था चंद्र। दोनों जो है वो एक बार बैसाखी के मेले में गए। जब वापिस आ रहे थे तो एक पेड़ देखा, उसके नीचे एक मणि थी और मणि की जो सुरक्षा कर रहा था वो कर रहा था आपका मेहल नाग। ठीक है जी, एक बार तो फिर क्या हुआ कि दोनों के मन में जो है वो थोड़ा सा लालच आया कि क्यों ना जो है वो इस मणि को ले लिया जाए, और थोड़ी देर बाद कुछ तिगड़म कर कर जो है वो ये काम करने में जो है वो सफल भी हो गए और मणि जो है वो दोनों के हाथ में आ गई। अब इन्होंने सुन रखा था या आपने भी सुना होगा कि जब कभी भी किसी सांप की मणि ले लेते हैं तो ऐसा बोला जाता है कि जो सांप मणि वाला सांप है वो पीछे पड़ जाता है। तो इनको भी ऐसा थोड़ा सा डाउट था, तो इन्होंने क्या डिसीजन लिया कि भाई हम इस मणि को अपने साथ नहीं रखेंगे, ना ही घर लेकर जाएंगे, हम ऐसा करते हैं कि इस मणि को कहीं और छुपा देते हैं, उसके बाद जब ये पूरा मामला निपट जाएगा तो हम क्या करेंगे, मणि को दोबारा लेने आ जाएंगे। तो इन दोनों में एग्रीमेंट हुआ कि हाँ भाई हम ऐसा ही करेंगे। और इन्होंने क्या किया कि दूर पहाड़ पर जाकर एक चंबा जगह पड़ती थी, चंबा शहर पड़ता था, वहां पर जाकर क्या किया कि मणि को वहां जाकर गाड़ दिया। ठीक है, अब किसी चीज को आप कहीं पर गाड़ते हो, कहीं पर छुपाते हो, तो उसके लिए भाई निशानी भी लगाओगे। तो इन्होंने निशानी के लिए क्या देखा कि जहां पर इन्होंने इस मणि को गाड़ा था वहां पर एक तरफ जो है वो चामुंडा देवी का मंदिर था और दूसरी तरफ जो है वो महाकाली का मंदिर था। अब इन्होंने देखा कि भाई एक तरफ चामुंडा देवी का मंदिर है, एक तरफ महाकाली का मंदिर है, तो इस मन, इन दोनों के बीच में जो है वो हमने मणि को गाड़ दिया और उसके बाद ये घर चले गए। तो क्या स्टोरी आपने सीखी? आपने स्टोरी सीखी कि दो दोस्त थे, दोबारा से मैं रिपीट करूंगा, लामा और चंद्र, दोनों बैसाखी के मेले में गए। दोनों को आते हुए एक पेड़ मिला जिसके नीचे मणि थी और एक नाग बैठा था मेहल। किसी तरीके से उन्होंने नाग को चकमा देकर जो है वो मणि हासिल कर ली। उसके बाद दोनों उस मणि को छुपाने चंबा निकल गए। चंबा जब पहुंचे तो वहां मणि को गाड़ दिया और मणि की जहां पर इन्होंने मणि को गाड़ा था उसके एक तरफ चामुंडा टेम्पल था और दूसरी तरफ महाकाली टेम्पल था, ताकि उनको याद रहे। आप भी ऐसा ही करते होंगे, जब किसी चीज को याद रख, छुपाते होंगे तो उसकी जगह पर जो है वो कुछ निशान रखते हैं, तो वहां पर पहले ही निशानी थी। तो ये जो है वो पूरी स्टोरी आपकी यहां पर थी। क्या स्टोरी बताई दोबारा से एक बार अच्छे से देख लीजिए कि लामा और चंद्र दो पक्के यार थे, दोनों एक बार बैसाखी के अवसर पर पास के मेले में गए। वापिस आते हुए जंगल में उन्हें एक पेड़ के नीचे मणि दिखाई दी जिसकी सुरक्षा एक मेहल नामक नाग कर रहा था। दोनों दोस्तों ने क्या करा कि मणि को ले लिया किसी तरीके से और दूर चंबा शहर में जाकर जो है वो गाड़ दिया, जहां पर एक तरफ चामुंडा देवी और दूसरी तरफ महाकाली का मंदिर था। ठीक है, तो ये मैंने आपको पूरी स्टोरी बताई और I hope आपको ये स्टोरी जो है वो अच्छे से समझ भी आ गई होगी। ठीक है, अब आपको यहां पर देखना क्या है कि आपको देखना है ये हाईलाइटेड वर्ड, ठीक है, जो रेड कलर में कौन सा सबसे पहला लामा है, दूसरा कौन सा है चंद्र है, तीसरा आपका यार है, ठीक है, चौथा आपका बैसाखी है, फिर आपका मणि है, फिर आपका मेहल है, उसके बाद आपका नाग है, ठीक है, उसके बाद आपका गाड़ है, उसके बाद आपका चामुंडा है, ठीक है, और उसके बाद है आपका महाकाली। तो ये आपके जो हाईलाइट है यानी कि रेड कलर में है, ये आपको यहाँ पे इस स्टोरी में याद रखने। और अब तक I think आपको अगर आपने ध्यान से सुनी है तो आपको ये स्टोरी अच्छे से याद होगी होगी और ये हाईलाइटेड वर्ड भी आपके पास दिख रहे होंगे। ठीक है, तो इस हाईलाइटेड वर्ड से आपको क्या याद रखना है, सबसे पहले लामा, लामा और चंद्र दो यार थे, तो दोनों लामा झील और चंद्रकूप झील, ठीक है, ये दोनों दोस्तों से कौन सी झीलें मिलकर बनी, वो बनी लामा से लामा झील और चंद्र से चंद्रकूप झील। अब दोनों क्या थे, यार थे, तो इससे बनी खजियार, ठीक है, ये देखिए खजियार में यार, तो इससे बनी आपकी यार। बैसाखी झील, ठीक है, ये डायरेक्टली आपके बैसाखी के मेले में गए थे तो बैसाखी झील, ठीक है।
क्या मिला था उनको पेड़ के नीचे? उनको मिली थी आपकी मणि, तो मणि से आपका याद रहेगा आपको मणि महेश, ठीक है जी, मणि महेश आपको मणि से याद रखना है। उसके बाद मेहल से, मेहल और नाग को आपको कॉम्बिनेशन में रखना है, मेहल नाग बनेगी आपकी मेहल नाग झील, मेहल और नाग को जब आप कॉम्बिनेशन में करोगे। गाड़ से आपकी बनेगी, यानी कि उन्होंने मणि को गाड़ा था तो इससे बनेगी गड़ा सरू, ठीक है। चामुंडा से बनेगी आपकी चामुंडा झील और महाकाली से बनेगी आपकी महाकाली झील। और ये सारी झीलें कहां पर पड़ती थी? जहां पर वो मणि को छुपाने गए थे, यानी कि आपका चंबा शहर, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है वो इजीली इन चीजों को याद रख पाओगे। I hope आपको समझ आ गई होगी। लामा हो गई, चंद्र हो गई, लामा झील, चंद्रकूप झील, खजियार झील, बैसाखी झील, मणिमहेश झील, मेहल नाग झील, ठीक है, गड़ासरू झील, चामुंडा झील, महाकाली झील, ठीक है। तो ये सारी झीलें आपको कहां पर पड़ती है? जहां पर उन्होंने उस मणि को छुपाया था। तो I think अगर आपने ये स्टोरी याद रखी तो Chamba District की कोई भी लेक अगर आपसे पूछी जाए, बाद में आप इनकी डिटेल्स को जो है वो अच्छे से पढ़ सकते हैं, या फिर आप कमेंट करके बताइएगा तो अगली वीडियो में डिटेल्स भी आपको कवर करवाई जाएगी। बट पहले जरूरी है कि आपको ये पता हो कि कौन सी झील जो है वो कहां पर पड़ती है। तो I hope आप Chamba District की कोई भी लेक जो है वो नहीं भूलोगे। और एक यही स्टोरी नहीं, आप कोई भी स्टोरी जो है वो अपने आप से जो है वो बता सकते हो, शेयर कर सकते हो, ठीक है, यानी कि अपने आप से क्रिएट कर सकते हो। और अगर आपके पास और कोई भी स्टोरी है, ठीक है, तो अबाउट सेक्शन में जाइएगा, ठीक है। अगर आपके पास नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट के लिए कोई स्टोरी है तो आप अबाउट सेक्शन में जाकर जो है हमारे ईमेल पर उसको सबमिट कर सकते हो। तो आपके नाम के साथ अगली वीडियो जो है वो उसके ऊपर हम जब बनाएंगे तो आपके नाम के साथ वो स्टोरी हम जरूर शेयर करेंगे। बाकी इस चीज को जो है वो जरूर याद रखिएगा। Thanks for watching, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।